मंदिर परिसर में लगे चंदन के पांच पेर काटे मामले की च्छानबीन करने मौके पर पहुची पुलिस मंदिर के पुजारी पर पथरों से किया हमला नागदा के बिर्ला ग्राम थाना क्षेत्र के ग्राम पंचायत 9 में रामदवारा मंदर परिसर से आरोपी चंदन के पांच पेड काट कर ले गए जिसकी जानकारी मंदर के पुजारी द्वारा थाना में दे कर रिपोर्ट दर्च करवाई इसके बाद भी चोरों ने दूसरी रात में फिर से मंदिर परिसर में शेश बचे पेड़ों को ले जाने की कोशिश करने लगे जिसकी आहट सुनकर मंदिर के पुजारी जाग गए और जब उन्होंने आरोपियों को ललकारा तो पुजारी पर पत्थरों से हमला कर दिया जिसका शोर शरबा होते ही ग्रामीन मौके पर एकत्र हो गए जिससे डर कर चोर मौके से भाग गए दूसरी रात में चंदन के पेडले जाने की वारदात को लेकर बिला ग्राम थाना में फिर से शिकायत दर्च कराई गई रिपोर्ट में उन्होंने बताया कि रातरी करीब तीन बजे चोर आया और पेडले जाने लगे जब उन्हें रोखने का प्रयास किया तो उन्होंने पत्थरों से हमारे हमला कर दिया शोर मचाने पर ग्रामी ने कत्र हो गए और चोर मौके से फरार हो गए पुलिस ने मंदिर के पुजारी की शिकायत पर रिपोर्ट दर्ज करने के बाद पुलिस मौके पर पहुँची और वहां साक्षय जुटाय और आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है वहीं मामले की गंभीरता को देखते हुए नगर पुलिस अधीक्षक मनोज रतनाकर ने संबंदित थाना प्रभारी हेमंत सिंग जादौन को आदेशित किया है कि मामले की जाचकर जल्द से जल्द आरोपियों की गिरफतारी की जाए जिससे इस तरह के अपराधों पर रोक लग सके प्रामीनों का आक्रोश और मंदिर से जुड़ा हुआ मामला होने के कारण नगर पुलिस अधीक्षक मनोज रतनाकर स्वन्य ही घटना स्थल पर निरीक्षन करने पहुँचे वहाँ आसपास का निरीक्षन कर पूच ताच की खटना स्थल से भी साक्षे एक अत्र करवाए उन्होंने मून स्टार म्यूस 24 के समवाददाता राकेश शर्मा से चर्चा करते हुए बताया की जल्द से जल्द मंदर के पुजारी पर हमलावरों और चंदन चोरों को पकड़ा लिया जाएगा प्राम पंचायत नान में स्थित मंदर के पुजारी हरी राम ने बताया की प्रश पूर अपने कुछ चंदर पेर चौर हुए थे. बसुशे में आपने पुलिस में कोई गयापन या आवेदयन मराँ पुछ दिया था? कितने चंदर हुए थे? 5 चंदर हुए थे? कल रातरी को गटना हुई के साथ? कल तो गटना हुए आपकशाता हुए. सब्सक्राइब। सब्सक्राइब। मेरा और बनना हमार हम औरगा चुरह पाइजव के लिए डरी और्वी घड़ को सरस्सट के अगए दो चुटेश कको हो देको अजय डॉट्य बने से श्टीन अट सब्सक्राइज से देले शंटते कर देंटिया है पर दोल्ड टो पैसे किमारे टेल से शुकुजा इए मेरेगेख रगिया है अपर को च्छब को कर दिया तो धूर कर दिया है हमारे सब कर दिया और जो तो भी हरा तो 13 कि तो को Each से बर्फिती सकता है सब्सक्राइब हो term चंदन पेड चोरी हुने के मामले की जानकारी देते हुए नागदा के नगर पुलिस अधीक्षक मनोज रतनाकर ने बताया की इनके दौरा कर रात में जो भीती रात गई हैं उस रात में कुछ अग्या चोर थे क्योंकि चंदन का पेड़ काट रहे थे और इनके दौरा जब शूबने नितिक्रिया करन से यहां आए तो देखा गया इनके दौरा तो इननने शोर मचाया शोर मचाया तो भागे और फिर लौड़ स्पीकर से मंदिर में गाहँवालों को भी बुला के फिर गाहँवालों ने सब चारों तरफ देखा लेकिन वो नहीं मिल पाए आज मुझे सुबद पता लगा था तो उसी का निरिक्षन करने हम मैं यहां आया था और चंदन के पेड़ जो काटने वाले हैं चोड़ उनका जल्दी ही पता लगाया जाएगा और निरिक्षन भी किया मैंने आजपास का कुछ घटनस्तल भी देखा है घटनस्तल के आसपास भी करा है किसे महत्वपूर्ण चीजें प्राप्त हुई हैं और जल्दी हम इस शोरी का खुलासा करेंगा